पूरा एपिसोड देखने के लिए सोनी लेव आप डाउनलोड करें सोनी लेव, वी लेव टू एंटिटेन जहिंद माडम साँ जहिंद, जान सकते हैं आप कहां थी? रूटीन बीट पे गए थे हम पूरा दिन आप रूटीन बीट पर थी हाँ वो चोटे मोटे केसिस वो उसका चार्ज परताल करना था तो वो सोचाँ वो कर ले हम और वो अन्यूल रिपोर्ट बनाना आ न तो आप जानती है कि वो पूरा फिट इन फाइन होना चाहिए सॉलिड ओना ची रिपोर्ट तो सोचा आमिये कर ले क्यों कुछ... मतलब हम नहीं थे थाने में तो कुछ गटबड हुआ क्या नहीं नहीं कोई गढ़बड नहीं हो ही In fact हम में तो थाना अग सुबा से खाली-खाली लग रहा है कोई रिपोर्ट लिखवाने नहीं आया कोई नहीं कंप्लेन नहीं आयी बहुत हैरानी की बात है, नहीं? हैरानी? नहीं, माडम सर, ये बहुत खुशी का बात है कि कोई कंप्लेन नहीं आया है मतलब अच्छा है ना, यहां पे क्राइम कम हो रहे हैं सुक शांती मिल गया है हमें तो बहुत अच्छी बात है माफ कीजेगा लेकिन आप खुश नहीं लग रही है नहीं, नहीं, हम बहुत खुश हैं बस हम ये सोच रहे हैं कि अचानक से जब किसी डॉक्टर के पास उसके मरीज आना बंद कर जाएं तो उसकी दो ही वज़ा हो सकती है एक या तो शहर में से बीमारिया खतम हो गई है या फिर या फिर या फिर उसी एरिया में कोई नया क्लेनिक खुल गया है कोई नया डॉक्टर आ गया है जो लोगों का इलाज करने की बजाए उन्हें बस पेन किलर दे कर तुरंत रहत दे देता है समझ नहीं भा रहे है मैडम सर आप क्या कहना रही है मैडम सर या तो फिर ऐसा भी तो हो सकता है ना कि हमने मननत मांगी थी शिव जी ने वो सुन ली बुल बुल पंडे को अकल आ गई और वो खुद अपने एरिया के जो केसे है वो खुद देख रहा है इसले हमारी अथाने में केसे कम आ रहे हैं और क्या ये हो सकता है बुल बुल पंडे देख रहा होगा केसे हमें ट्रेणिंग में सिखाया जाता है कि सचना बहुत सिंपल होता है साधहरन होता है एकदम सीधे से निकल जाता है उसे बोलने के लिए कोई effort नहीं लगाना पड़ता लेकिन जूट तेड़ा होता है उसे बोलने के लिए मेहनत करनी पड़ती है कहानिया बनानी पड़ती है खुद को बहुत ज़ादा कंट्रोल करना पड़ता है और वो ओवर कंट्रोल बॉडी लेंगवज में आ जाता है और बॉडी लेंगवज पड़ना तो पुलीस वालों का काम है नहीं? जी, हाँ कुछपाजी, आप क्या चुपा रही हैं? कुछ भी तो नहीं मतलब हम कुछ नहीं चुपा रहें आपसे सब कुछ ठीक चल रहा है उमीद करते हैं कि सब कुछ ठीक ही चल रहा हो क्योंकि अगर इस सब कुछ में कोई भी गड़बड़ी आई तो कुछ लोगों को बहुत जादा तकलीफ हो सकती है और उमीद करते हैं कि ये बात आप दोनों बहुत अच्छे से जानते होंगे कि हमें हर चीज बर्दाश्ट है लेकिन धोका बर्दाश्ट नहीं है ये सब मत कीज़ें पुछ पाजी कि ये से जादाश्ट नहीं है